Happy Christmas to all. गांधीवादी सामाजिक क्रांतिकारी हिमांशु कुमार जी की एक महत्वपूर्ण लेख, कॉमरेड जीसस को लाल सलाम। जीसस ने बचपन से बहुत आकर्षित किया है। वे एक चरवाहे के घर पैदा हुए, भेड़ चराते रहे, एक निर्दोष जीवन जिए। जब एक महिला को सजा देने के लिए पत्थर मारने वाली भीड़ आतुर थी तो उन्होंने निर्भीक होकर भीड़ से पूछा, पहला पत्थर वो मारेगा जिसने कभी पाप ना किया हो। है ना साहस की बात? जीसस का जन्म यहूदी धर्म में हुआ। पुराना धर्म कहता था दांत के बदले दांत और आंख के बदले आंख, यही धर्म है, यही रीति है। जीसस ने कहा, नहीं, यह धर्म नहीं है, बल्कि धर्म तो यह है कि कोई तुम्हारे एक गाल पर तमाचा मारे तो दूसरा गाल भी आगे कर दो, और कोई तुमसे कमीज मांगे तो तुम उसे अपनी कोट भी दे दो। जीसस ने कहा, सुई के छेद से ऊंट का निकलना संभव है, लेकिन किसी अमीर का स्वर्ग में प्रवेश असंभव है। जीसस इससे भी आगे बढ़कर मंदिर, उस समय के धर्म के केंद्र के परिसर में बैठकर गरीबों को ब्याज पर पैसा देने वाले साहूकारों पर कोड़े लेकर टूट पड़े थे। उन्हें मार मार कर वहां से भगा दिया, उनकी मेजें उलट दी थी। ईसा मसीह के समर्थकों ने, अनुयायियों ने उनके नाम पे एक ईसाई धर्म बना दिया। ईसाई धर्म के चर्च, उनके पादरी और इस धर्म के समर्थक राजाओं ने मिलकर गरीब किसानों का वैसा ही शोषण किया जैसा भारत में पुरोहित, राजा और उनके गठजोड़ ने किया है। गैलीलियो को विज्ञान की बात कहने के अपराध में चर्च द्वारा उम्र कैद दे दी गई, क्योंकि विज्ञान की सच्चाई का बाइबिल के बात से मेल नहीं खाता था। ब्रूनो को भी सच कहने के कारण चर्च ने जिंदा जला दिया। ईसाइयों ने कई सौ साल तक चलने वाले युद्ध लड़े, दुनिया को लूटने वाले और सारे संसार पर युद्ध थोपने वाले अमेरिका और यूरोप के पूंजीवादी राष्ट्र खुद को जीसस का अनुयायी कहते हैं। है ना ये विडंबना वाली बात? जबकि जीसस गरीब की तरह पैदा हुआ, गरीब की तरह जिया, गरीब के लिए जिया और गरीब की तरह मर गया।
यही संस्थागत धर्म की त्रासदी है। जब जीसस को वहाँ के राजा ने सलीब ढोने पर मजबूर किया तो दो चोरों के साथ अपना सलीब खुद अपने कंधों पर ढोने के लिए मजबूर किया गया था। कांटों की टहनी उसके सर के चारों तरफ़ पहना दी गई। अंत में जीसस को लकड़ी के सलीब पर कीलों से ठोक दिया गया। सबकी अपनी अपनी मान्यताएँ हैं। जीसस हम सबको एक धार्मिक नेता नहीं, अपना साथी लगता है। इसीलिए आज उनके जन्म दिवस पर कॉमरेड जीसस को लाल सलाम। हिमांशु कुमार की प्रस्तुति कुमारवाणी चैनल पर।